हे बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे और एकदम बेस्ट अपना दीजिए, खूब बढ़िया पढ़ाई करते रहिए। तो जैसा कि मैं N C R T eleventh class chapter first start करी हूँ जो है the diversity of living worlds. तो आज हमारा उसका सेकंड लेक्चर है और बिल्कुल एकदम हार्ड वर्क करते रहिए, बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है, मोटिवेट करते रहिए। पता है आपको सेल्फ मोटिवेशन बहुत बड़ा की होता है इंसान का, तो अपने आप को सेल्फ से, खुद से मोटिवेट करिए और पढ़ाई करिए। और अगर आप ईमानदारी से पढ़ते हैं ना, पढ़िए, जैसे मैं जो पढ़ाती हूँ उसको एक बार नोट डाउन करेंगे, फिर उसको जो है नोट डाउन करके रीड करेंगे, याद करेंगे, फिर जो है ऐसे अगर आप पढ़ाई करते हैं ना तो श्योर है आपका सिलेक्शन भी होगा और आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बिल्डअप होगा। जब जो पढ़ेंगे उससे आपका आंसर फटाफट हो जाएगा तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत हाई होगा। तो आओ बच्चों स्टार्ट करते हैं हम सेकंड लेक्चर हमारा। एक मिनट। आई सी बी एन, ये आई सी बी एन क्या है? मैंने बताया था ना कि पूरे वर्ल्ड लेवल पे जो है साइंटिफिक एक रूल रहता है जिसके अकॉर्डिंग नेमिंग होता है ना। तो ये जो प्लांट्स का होता है वो आई सी बी एन इंटरनेशनल, मैंने बताया था कि इंटरनेशनल लेवल पे कुछ रूल एंड रेगुलेशन बनाए गए हैं जिसके अकॉर्डिंग जो है, जो रूल और रेगुलेशन है उसी के अकॉर्डिंग नाम दिया जाता है। तो प्लांट्स के लिए आई सी बी एन और एनिमल्स के लिए जो है आई सी जेड एन, ठीक है। प्लांट्स के लिए आई सी बी एन और एनिमल्स के लिए आई सी जे जेड एन। और हाँ, ये एग्ज़ाम में इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, किस ईयर में आया था। जो जो मैंने यहाँ पे इम्पॉर्टेंट लाइन ड्रॉ मतलब लिखा है वो आप अपनी कॉपी में लिख के याद करिएगा। आप जब क्वेश्चन करोगे तो आपको एक एक लाइन से मिलेगा यहाँ से, ठीक है। तो आई सी बी एन का फुल फॉर्म क्या है? International code of botanical nomenclature. क्या है कि मतलब इंटरनेशनल लेवल पे जो कोड दिया गया है, बोटेनिकल मीन्स प्लांट्स का, बॉटनी मीन्स प्लांट, मतलब जहाँ बॉटनी मतलब प्लांट्स का स्टडी ना, तो बोटेनिकल प्लांट्स के नॉमेनक्लेचर के लिए जो इंटरनेशनल लेवल पे कोड दिया गया है उसको हम बोले आई सी बी एन। इसमें क्या किया गया है? इसमें क्या है? Collection of rules regarding to scientific, वही कुछ रूल्स और रेगुलेशन बनाए हैं साइंटिफिक वे में। Nomenclature of plants is known as I C B N. I C B N was first accepted कब आया था? आई सी बी एन आया था 1961 में आया था। और जो है इसके कुछ रूल हैं, मेन रूल इसके क्या हैं, इसमें ना जैसे कि देखो फर्स्ट इसके जो रूल हैं, रूल नंबर फर्स्ट क्या है, अकॉर्डिंग टू बाइनोमियल सिस्टम। इसका नेमिंग बच्चों दिया गया है बाइनोमियल सिस्टम से। बाइनोमियल मतलब कि जैसे हम लोग का आ, कि कोई हो, बाइनोमियल मतलब हम अपने कॉमन एग्जांपल समझाते हैं। जैसे मेरा नाम है जागृति, ऐसे आप अपना अपना नाम ले लीजिए सब लोग अपना अपना, ठीक है। जैसे मेरा नाम जागृति, किसी का नाम साक्षी, किसी का नाम आदिति, दीप्ति, कुछ भी हो, तो अगर एक नाम है, जैसे मैंने एक नाम बताया आपका तो सिंगल हो गया, ठीक है। अगर मैंने जा अपना सरनेम लगा दिया तो बाइनोमियल हो गया, ठीक है। मतलब नेम में दो आ रहा है, एक मेरा नेम एक सरनेम, तो बाइनोमियल होगा। ऐसे प्लांट्स में जो है, अब ये मत करना एग्ज़ाम में कि ऐसे मेरा नाम और सरनेम लगा के बाइनोमियल बता देना, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। ये जस्ट मैं आपको समझाने के लिए एक एग्जांपल दी हूँ, ठीक है। According to binomial system nomenclature consist of two components, इसमें दो कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। बस मेरे कहने का मतलब ये है कि इसमें टू कंपोनेंट्स हैं, एक आपका नेम सरनेम, ऐसे प्लांट्स के दो नेम रहेंगे, एक जेनेरिक एपिथेट और इस एक स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक। देखो दिया गया है generic, generic name means name of genus, जो जैसे Mangifera, Mangifera name of genus, और इंडिका क्या है, स्पेसिफिक एपिथेट, नेम ऑफ स्पीसीज। मतलब मैंगो में भी क्या है, ये इंडिका की स्पीसीज है। मैंगो तो है, मैंजीफेरा बता दिया कि भाई ये मैंगो प्लांट्स है, लेकिन और स्पीसीज़ किसी, जैसे मैंगो में है ना दशहरी, मालदही, पता नहीं कौन कौन सा, आम्रपाली, ऐसे आम की वेराइटीज़ होती है ना, तो मतलब आम में भी कौन सा आम है ये बताना है ना, मैंगो में भी कौन सा मैंगो है, ठीक है। मतलब एक सिंगल स्पीसीज, स्पीसीज़ मतलब अपनी एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी रखती है, एक सिंगल आइडेंटिटी रखती है। जैसे सोलेनम ट्यूबरोसम, ये तो बता दिया कि सोलेनम है, जैसे सोलेनम की कई स्पीसीज़ हैं, तो अगर जो गांव से बिलोंग करते होंगे ना उनको पता होगा एक मकोई होती है, मकोई ब्लैक ब्लैक कलर की, बहुत अच्छी लगती है खाने में, मीठी मीठी लगती है, छोटी छोटी। तो जो ये मकोई होती है ना उसको सोलेनम निग्रम कहते हैं, ठीक है। मतलब वो भी सोलेनम की स्पीसीज़ है लेकिन उसको निग्रम कहते हैं। और सोलेनम ट्यूबरोसम किसको कहे हैं, पोटैटो को हम कहे हैं सोलेनम ट्यूबरोसम। ट्यूबरोसम मतलब ट्यूबरोसम ये स्पीसीज़ है जो कि ओनली फॉर पोटैटोज, ठीक है। ऐसे जो है मैंजीफेरा, देखो दिया है कि मैंजीफेरा एपिथेट मैंगो के लिए यूज़ किया गया है, ये जेनेरिक है, ठीक है। और सेकंड पॉइंट पे, सेकंड पॉइंट पे in plants nomenclature ICBN tautonyms are not valid. जो प्लांट्स के नॉमेनक्लेचर है आईसीबीएन के, उसमें टॉटोनिम्स वैलिड नहीं किया जाता। इसका मतलब क्या है कि generic name and specific name should be Should be not be same in plant. Generic और स्पेसिफिक नेम्स एक ही प्लांट मतलब नॉट शुड बी सेम, मतलब एक ही प्लांट्स के लिए जेनेरिक और स्पेसिफिक नेम सेम नहीं होता है, मतलब टॉटोनिम्स यूज़ नहीं किया, जेनेरिक नेम अलग होना चाहिए, स्पेसिफिक एपिथेट्स या स्पीसीज स्पेसिफिक नेम स्पीसीज जो होता है वो अलग होना चाहिए, ठीक है। नहीं तो फिर कैसे आइडेंटिफाई करेंगे जब दोनों सेम सेम हो जाएगा प्लांट्स के केस में, ठीक है। और देखते हैं एग्जाम्पल है मैंजीफेरा, मैंजी वो टाइप मिस्टेक हो गया, ये मैंजीफेरा मतलब हाँ सॉरी सॉरी सही है। जैसे एग्जाम्पल दिया है कि मैंजीफेरा मैंजीफेरा मतलब ये नहीं हो सकता है, एग्जाम्पल तो फिर समझाया गया है कि मैंजीफेरा मैंजीफेरा नहीं हो सकता, इट्स नॉट ट्रू, ठीक है, ये सही नहीं होगा, अगर ऐसा है तो एकदम ये रॉन्ग है। मैंजीफेरा इंडिका होना चाहिए, सेकंड नंबर पे देखिए मैंजीफेरा इंडिका होना चाहिए। बट बट क्या है, tautonyms are valid in animals, लेकिन एनिमल्स के केस में टाटोनिम्स वैलिड है। आई सी जेड एन मतलब कि international code of zoological nomenclature. मैंने बताया था कि प्लांट्स के लिए आई सी बी एन है और एनिमल्स के लिए आई सी जेड एन है। जैसे कि नाजा, नाजा इंडियन कोबरा का नाम क्या है, इंडियन कोबरा का नाम है नाजा नाजा, ठीक है, ऐसे याद करना। नाजा को, इंडियन कोबरा को क्या बोलते हैं, किंग, किंग से राजा, राजा से नाजा नाजा, ऐसे याद, ऐसे मैंने याद किया था, इसलिए आप लोगों को भी बता रही हूँ कि ये इसको किंग कोबरा कहते हैं, ठीक है। तो नाजा से राजा, राजा मतलब तो राजा से नाजा नाजा, ऐसे याद कर लेना, ठीक है। जैसे रैटस रैटस रैट का नाम है, ठीक है, होमो सैपियंस सैपियंस हम लोग का नाम है, ऐसे ही आप याद कर सकते हैं एकदम ईजी वे में। आओ बच्चों थर्ड पॉइंट्स पे देखो, थर्ड नंबर हमारा क्या है, first letter of generic name should be in capital letter. जो जेनेरिक नेम है ऑलवेज ये सब जो नेमिंग के रूल है ना उसको ज़रूर फॉलो करना। आपसे एग्ज़ाम में पूछता है कि क्या कैसे है, जैसे आपको गलत नाम देगा, मैंजीफेरा मैंजीफेरा दे देगा तो एकदम रॉन्ग करना, मतलब अगर आपसे रॉन्ग, ये भी देखना कि एग्ज़ाम में कई तरह के क्वेश्चन पुटअप होते हैं कि ये कौन सा इनकरेक्ट है, अगर इनकरेक्ट है तो ये लगाना, करेक्ट है तो मैंजीफेरा इंडिका रहेगा, ठीक है। और थर्ड थर्ड पॉइंट देखिए, first letter of generic name should be in capital. जैसे जेनेरिक मैंजीफेरा जेनेरिक नेम है तो वो ऑलवेज कैपिटल लेटर्स होना चाहिए, and first letter of specific epithet should be small letter. Specific epithet का जो फर्स्ट लेटर है मतलब इंडिका जो है वो ऑलवेज स्मॉल से होना चाहिए, कभी उसको लार्ज से नहीं लिखना, लार्ज से, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल पे दिया है मैंजीफेरा इंडिका।
फोर्थ पॉइंट देखिए, फोर्थ पॉइंट क्या है कि when written with free hand, जैसे कि फ्री हैंड में जैसे आपके आप उसको फ्री हैंड लिखते हैं और टाइप, जैसे मैंने टाइप किया है फ्री हैंड किया है, तो generic name and specific epithet should be separately underline. तो उसको सेपरेटली अंडरलाइन करना मैंने नहीं कर पाया है बच्चों, क्योंकि मतलब मैं वो इसको पीपीटी जब बना रही थी तो मैंने ट्राई किया लेकिन हमसे हुआ नहीं। लेकिन आप लोग मत करना ऐसा, अगर आप कर सकते हो तो उसको अंडरलाइन कर देना। मैं को ट्राई कर रही थी बट अंडरलाइन नहीं हुआ। आई I mean mean, ऐसे ऐसे होना चाहिए। एक मिनट, ब्रश लेते हैं। मीन्स ये ऐसे होना चाहिए, सेपरेटली अंडरलाइन। मैंजीफेरा इंडिका देखो ऐसे होना चाहिए, सेपरेटली अंडरलाइन होना चाहिए। Okay, but during printing name should be in italics. ठीक है, फ्री हैंड करिए, टाइप करिए, मतलब आप लिखिए, जब उसको कॉपी में लिखिए तब भी अंडरलाइन होना चाहिए, या फिर टाइप करते हो फिर भी ऐसे सेपरेटली अंडरलाइन होना चाहिए। बट कह रहा है ड्यूरिंग प्रिंटिंग, जब प्रिंटिंग हो रहा है should be in italics. Italics में उसको इटैलिक्स ऐसे मतलब कि जो इटैलिक्स लैंग्वेज जैसे लिखा जाता है वैसे इसको इटैलिक्स में लिखना है to indicate their Latin origin. Italics में क्यों लिखा जाता है? क्योंकि ये इटालियन ये बताता है कि इसकी जो ओरिजिन होती है वो लैटिन से हुई है। लैटिन, ग्रीक, ये सब वर्ड होता है ना, याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो NEET एग्ज़ाम होता है उसमें बहुत बार पूछा है कि जो जेनेरिक और स्पेसिफिक एपिथेट होते हैं वो जो है उसकी ओरिजिन किस से हुई है, जो है लैटिन। तब उसमें ये है फोर देखिए कि मतलब but during the printing name should be in italics, should be in italics indicate their Latin origin, मतलब इसकी लैटिन ओरिजिन को बताता है। Name of specific, specific who propose nomenclature, ठीक है, इसके लैटिन ओरिजिन को बताया। Name of specific who propose nomenclature should be written in short after the specific epithet. वही मैंने कहा कि एक और चीज़ इसमें ऐड किया जाता है, जैसे किसने डिस्कवर्ड किया, भाई जिस साइंटिस्ट ने डिस्कवर्ड किया उसको भी तो कुछ क्रेडिट मिलना चाहिए ना, उसका भी तो पता चलना चाहिए कि जिन साइंटिस्ट ने इसका नाम दिया है उनका नाम उसके लास्ट में लिखा जाता है। जैसे लीने, लीन का लिए, लीने का मतलब है कि मैंजीफेरा इंडिका जो नेमिंग है वो Linnaeus सर ने दिया था। अरे बहुत मैंने कहा था ना कि Linnaeus सर से बहुत मिलवाऊंगी आपको, देखो फिर से आ गए Linnaeus सर, कई बार आ चुके ना, ऐसे ही ये बहुत बहुत इन्होंने काम किया इसलिए बार बार आएंगे। ठीक है, तो मैंजीफेरा इंडिका फिर किसने डिस्कवर्ड किया, इसको Linnaeus सर ने डिस्कवर्ड किया, मतलब Linnaeus, carolus Linnaeus.
फिर सिक्स नंबर पे देखो, name of species should be neither underline nor in italics but written in Roman letter simple alphabets. इसको जब name of specific should be मतलब इसको ना तो अंडरलाइन करना है और ना ही इटैलिक्स करना है, बट इसको रोमन लेटर में सिंपल अल्फ़ाबेट करना है, ठीक है। टाइप करते टाइम, सॉरी टाइप नहीं, जब प्रिंटिंग होगा उस time. Scientific name should be derive from Latin usually और ग्रीक लैंग्वेज। और एक और दिया है कि जो साइंटिफिक नेम होता है वो जनरली जो है या तो उसकी ओरिजिन लैटिन होती है, यूजुअली लैटिन होती है, और ग्रीक वर्ड से भी, ग्रीक लैंग्वेज जो होता है उससे भी लिया जा सकता है, लिया जाता है। और एट नंबर पे है the specimen, specimen herbarium sheet. Herbarium sheet क्या होती है बच्चों? जैसे आप लोगों ने फ़ाइल बनाया होगा, आप फ़ाइल बनाएंगे ट्वेल्थ में I think, अब पता नहीं इस टाइम होता है नहीं, हमारे टाइम पे हर्बेरियम शीट बनाई जाती थी। उसमें क्या रहता था कि ऐसे फ़ाइल रहती थी बड़ी बड़ी, उसमें हम लोग क्या करते थे कि जैसे कुछ प्लांट्स रहते थे उसको ऐसे तोड़ के लाते थे ग्रीन ग्रीन, और उसमें रख के कुछ टाइम के लिए वैसे जो है जो कॉपी वगैरह बुक है उसे प्रेस करके रख देते थे। जब वो ड्राई हो जाता था एकदम उसी में, और उसको चिपका देते थे अच्छे से, आ, ये टेप वगैरह लगा के उसको चिपका देते थे। फिर उसमें वो किस फैमिली का है, उसका नाम क्या है, उसको लोकल लैंग्वेज में क्या कहते हैं, वहाँ पे ऐसे लिखा रहता, वहाँ पे हम उसको लिखते थे, ठीक है। तो वही हर्बेरियम शीट है होती थी, जिसमें स्पेसिमेन मतलब उसमें उसको बना के रख देते थे एक एक प्लांट्स के बारे में कि किससे है, क्या है, कैसे बना है। Plant should be placed in herbarium जो है, और उसको ड्राई गार्डन कहते हैं हर्बेरियम शीट को। क्यों ड्राई गार्डन कहते हैं? क्योंकि बहुत सारा प्लांट्स का कलेक्शन होता है ये, जिसमें हम क्या करते हैं कि प्लांट्स को ऐसे प्रेस करके और ड्राई करके रखते हैं, मतलब फ्यूचर रेफरेंस के लिए, कई पर्पज़ के लिए कि बाद में मतलब को जो ऐसे कोई प्लांट्स है वो आ, हो सकता है मतलब अब नहीं मिलेगा तो उसको भी हम उसको भी हम उसमें रखते हैं फ्यूचर रेफरेंस के लिए कि भाई ये ऐसा प्लांट था, ऐसे ऐसे था, उसके बारे में इसका नाम क्या था, किस फैमिली था, तो इसके इसलिए इसको हम ड्राई गार्डन भी कहे हैं। हर्बेरियम शीट की मैंने लगाई थी स्ट्रक्चर, पता नहीं दिख नहीं रहा हर्बेरियम शीट, चलो मैं आपको बाद में दिखा दूँगी। हर्बेरियम शीट मैंने लगाई थी, दिख नहीं रही है, एक मिनट, शायद नीचे हो, सारी इमेज गायब हो गई।
ट्राइनोमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर मतलब इसमें बाइनोमियल में दो था, ट्राइनोमियल में थ्री रहेगा। According to this system name of any organism is composed of three words, मतलब किसी इसके अकॉर्डिंग जो नेम ऑफ ऑर्गेनिज्म है उसमें थ्री वर्ड्स आएगा, जेनेरिक, स्पेसिफिक और सब स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है। थ्री ये ज़्यादा एक्सेप्टेड नहीं है, बट आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है ट्राइनोमियल सिस्टम में क्या क्या होता है, तो जेनेरिक, स्पेसिफिक और सब स्पेसिफिक एपिथेट, ये मतलब ज़्यादा इसको एक्सेप्ट नहीं किया गया है, मैक्सिमम बाइनोमियल सिस्टम में ही होता है नाम। तो आ, कुछ एग्जाम्पल हैं ट्राइनोमियल के, जैसे ब्रेसिका ओलेरेसिया कॉलरापा, इसको नॉल नॉल कहते हैं, ठीक है, नॉल नॉल कहते हैं। और ब्रेसिका ओलेरेसिया कैपिटेटा, ये कैबेज का नेम है, ब्रेसिका ओलेरेसिया कैपिटेटा कैबेज का नेम है, और सबके नीचे अंडरलाइन रहेगा, ठीक है। मैं कर नहीं पाई हूँ, लेकिन आप ये अपने माइंड में सेट करिए कि सबके नीचे अंडरलाइन है। जब आप कॉपी में लिखोगे तो जो ब्रेसिका ओलेरेसिया कैपिटेटा तीनों के नीचे सेपरेटली अंडरलाइन करना। ब्रेसिका ओलेरेसिया बोट्राइटिस, ये कलीफ्लावर है, कलीफ्लावर कैबेज आप खाते हो ना, जो नूडल्स चाउमीन खाते हो तो उसमें पड़ता है ना कैबेज और कलीफ्लावर्स की सब्जी खाते हो आप। क्लासिफिकेशन, और क्लासिफिकेशन देखते हैं क्या है कि बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन जो है the arts of identifying distinction among organism and placing them into groups that reflect the their most significant feature and relationship is called biological class. Biological classification में क्या है कि सबको मतलब डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के बेसिस पे क्या है, मतलब किस फैमिली से है, नेमिंग क्या है, इसको क्लासीफाई किया गया है ताकि उसको ईज़िली आइडेंटिफाई किया जाए और उसकी क्या इम्पोर्टेंस कैरेक्टर्स हैं उसको डिफाइन किया जाए, क्या इसकी बेनिफिट्स हैं, क्या क्या यूज़ हैं, क्या मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, इसलिए उसका क्लासिफिकेशन किया गया। और क्या है the purpose of biological classification, इसका क्लास, इसका मतलब क्या है कि बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का पर्पस क्या था, क्योंकि बहुत ज़्यादा वास्ट नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म, मतलब बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी है, that could be named, remember and studied, उनकी जो है, उनकी जो है नंबर को रिमेंबर किया जा सके, उनकी स्टडी किया जा सके, ठीक है, इसलिए उसको कैटेगरी क्लासीफाई किया गया है। Types of biological classification, types of biological classification क्या है कि practical classification. In this type of classification plants are classified on the basis of their economy. जो है पहला प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन है, इसमें वो जो प्लांट्स हैं वो उनकी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस या ह्यूमन यूज़ के बेसिस पे क्लासीफाई किया गया था। याद रखना कि इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस मतलब कि कौन सा, जैसे बर्न किया जाता है, जलाने के लिए काम देगा, कौन से जो है ये कंस्ट्रक्शन में काम देगा, तो उसकी इकोनॉमिक यूज़ के बेसिस पे किया गया था। दिस क्लासिफिकेशन अर्लीस्ट सिस्टम, मतलब बहुत पहले फर्स्ट नंबर सबसे पहला सिस्टम यही है प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन। जैसे oil yielding plants, coconuts, walnuts, soybean से ऑयल ऑब्टेन किया जाता है। Fibre yielding plant, jute, cotton, ये हमारा फाइबर यील्डिंग प्लांट्स है। फिर मेडिसिनल प्लांट्स क्या है, राउवोल्फिया है, सिनकोना है और यूकेलिप्टस है, ये हमारा मेडिसिनल प्लांट्स है। फिर आ गया आपका नोट्स। नोट्स क्या है, in this in this classification plants are classify on the basis of one और टू मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर। ये जो क्लासिफिकेशन है इसमें प्लांट्स वन या टू मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है। दैट इज़ ओवरऑल मॉर्फोलॉजी, इसका मतलब ये कि सारे मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर इसमें नहीं कंसिडर किए हैं, तो उतना अच्छा इसको नहीं माना गया है। आओ देखो अब आर्टिफिशियल, ये इम्पॉर्टेंट है। Linnaeus, जो Linnaeus थे ना, Linnaeus है वो ही ये आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम को बहुत एक्सेप्ट किया गया है और नेचुरल सिस्टम को। तो Linnaeus, जो Linnaeus सर थे ना, उन्होंने आर्टिफिशियल सिस्टम को दिया था। In this type of classification plants are classify on the basis of one और टू मॉर्फोलॉजिकल। इन्होंने वन या टू मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर लिया है, दैट इज़ ओवरऑल, ये भी ओवरऑल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को नहीं लिए हैं। एग्जाम्पल जैसे दिया है कि Linnaeus, जो Linnaeus थे उनकी क्लासिफिकेशन जो थी वो इसी पे बेसिस थी और उन्होंने क्या किया था, टेन ट्वेंटी फोर classes में जो है किया था। किसके बेसिस पर, स्टैमन के बेसिस पे। स्टैमन क्या है, इस स्टैमन जो होता है ना वो जो प्लांट्स के मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, जो है मेन मेन रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है वो स्टैमन होता है। मेन सेक्सुअल ऑर्गन जो है स्टैमन प्लांट्स में होता है। इन उनका एक बुक था जेनरा प्लांटेरम, उसी में उन्होंने 24 classes में प्लांट्स किंगडम को डिवाइड किया था। किसके बेसिस पे, स्टैमन के बेसिस पे। एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है कि किसके बेसिस पे, तो ये देखो स्टैमन के बेसिस पे, ठीक है। जेनरा प्लांटेरम बुक कौन सी थी उनकी, जेनरा प्लांटेरम, और आ, किसके बेसिस किए थे, स्टैमन के बेसिस पे किए थे। Linnaeus क्लासिफिकेशन, इसलिए Linnaeus की क्लासिफिकेशन को सेक्सुअल क्लासिफिकेशन कहा गया क्योंकि उन्होंने सेक्सुअल कैरेक्टर्स को यूज़ किया था, दैट is stamen को उन्होंने यूज़ किया था, जो कि प्लांट्स का जो है सेक्सुअल कैरेक्टर है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है और मेल मेल प्लांट्स का होता है। फिर आया हमारा नेचुरल क्लासिफिकेशन। सबसे ज़्यादा अगर एक्सेप्ट कोई क्लासिफिकेशन किया गया है तो वो नेचुरल क्लासिफिकेशन किया है। This classification based on their complete morphological character, मतलब इसमें सब कुछ ले गया है, कंप्लीट मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स को इसमें शो किया गया है। मतलब स्टेम, लीव्स, फ्लावर, फ्रूट सबको इसमें कंप्लीट जितना मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर होता है, मतलब जितना भी प्लांट्स में बाहर से दिखता है उन सबको इसमें लिया गया है। इसलिए सबसे ज़्यादा बेस्ट माना गया, सबसे ज़्यादा एक्सेप्ट किया गया है। जो हायर एजुकेशन में, रिसर्च में यहाँ जहाँ मैक्सिमम पढ़ाया जाता है वहाँ नेचुरल क्लासिफिकेशन को ही पढ़ते हैं। ठीक है, इसका इम्पोर्टेंस दिया है कि क्या इम्पोर्टेंस है, तो natural classification is believe to be best classification इसको माना गया है क्योंकि represent the natural similarities and dissimilarities of plants. Plants की नेचुरल क्या सिमिलरिटीज़ हैं, क्या डिसिमिलरिटीज़ हैं, उसको इसमें देखा गया। इट रिप्रेजेंट इंटर रिलेशनशिप, मतलब कि ये प्लांट्स के इंटर रिले क्या क्या मतलब प्लांट जैसे इंटर रिलेशन मतलब प्लांट्स के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में क्या रिलेशन है वो डिफाइन किया गया है। और इसके एग्जांपल क्या, किसका क्लासिफिकेशन, बेंथम एंड हुकर थे, बहुत बहुत बड़े साइंटिस्ट थे ये लोग। तो बेंथम एंड हुकर ने जो क्लासिफिकेशन दिया था वो इस पे बेस्ड है, नेचुरल सिस्टम पे बेस्ड है। थैंक यू सो मच बच्चों, कैसा लगा ज़रूर बताना, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछना, ठीक है। थैंक यू. और एकदम बिना डिमोटिवेट हुए पढ़ाई करना, मैं मतलब पूरी गारंटी लेती हूँ कि मैं मतलब जितना पढ़ा रही हूँ मैक्सिमम क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में यहीं से पूछा जाएगा। लेकिन हाँ, आपको भी इंश्योर करना है, अच्छे से पढ़ाई करना है। पढ़ाई में आप कमी मत करिएगा, एग्ज़ाम तो आपका ज़रूर क्रैक करोगे आप। बोर्ड एग्ज़ाम भी अच्छे से दे सकते हो, इसलिए मैं ज़्यादा ज़्यादा कंटेंट रखती हूँ ताकि जो बोर्ड के बच्चे हैं उनको भी ईज़ी पड़े, वो भी ईज़िली पढ़ सकें, इसलिए मैं कंटेंट थोड़ा ज़्यादा रखती हूँ, ठीक है। थैंक यू सो मच. और ये जितने भी कंटेंट है ना, ये सारे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। ओके, बाय बाय बच्चों, टेक केयर।